कया पुछ बोला चाहते हैं के बोलना चाहता है कि मैं अब ही नेता नहीं हूं मैं तुमhara बेटा हूं Sana बेनके मैंने ऐने क्ाम किया हूं पहले आप लोग मुझे जानते हो मैंने 15 साल से सोशल वर्कर हूँ मैंने अंबानी से लड़ाई लेली मैंने अल्ला के बंदे हर हॉस्पिटल में इलाज कराया सुमेटोस के बच्चों को इंसेंटिव दिलाया मैंने हिंदू-मुस्लिम जो करते थे उन लोग से लड़ाई की सब्सक्राइब के खिलाव लड़ना है तो सिस्टम में बैठना पूड़ेगा लोगों ने मुझे बिग बोक्स में बहुत पसंद किया बिग बॉस देखते थे बहुत पसंद करते थे लेकिन मैं ओरिजिनल बिग बॉस के घर में जाकी आया हूँ जहां पर सिस्टम समझ में आता है कि एक्चुली सिस्टम है क्या तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे भाहर आके डर के बैट जाने से अच्छा है थोड़ी बहुत जिंदगी बचिये तो लड़के मर जाते हैं मुझे ठ्रेटनिंग के फोन भी आ रहे है कि तुम अपना फॉर्म वापस ले लो बैठ जाओ ऐसा वैसा मैं लड़ाई लड़ने उतरा हूँ मैं लोगों का भला करने उतरा हूँ और मुझे भला ठरना है मैंने यह नेता रहके नहीं मैंने इंसान रहके भी किया हूँ यह जब मैं था तो मैंने लड़ाई या रोड़ पे उतर के लड़ी आपको पता है मीडिया वाले की लड़की को जो अंदेरी इस में हॉस्पिटल में चाले चाल लाख रुपों के लिए उसको उसकी बेटी से मिलने नहीं दे रहे थे उसको छोड़ रहे नहीं थे आपको यह पता होगा यूटूब पे है वो सारे मीडिया वाले मुझे फोन किया मैंने जाके वो लड़की के लिए लड़ाई लड़ी मुझके पुलिस केज हुआ मैं जेल भी गया लेकिन मैं सारे 4,4 लाख रुपे भरके उसको लेकर आप वो मेरी भेन उसकी बच्ची दोनों मेरे लिए दोआय करते हैं सर मैं सिस्टम में आऊंगा तो कुछ कर पाऊंगा और मैं चाहता हूं कि लोग मेरा साथ दे मैं एक यंग और हेल्दी नेता हूं जो लड़ाई लड़ेगा ग्राउन पे उतर के लड़ेगा और घर घर जा के सब को समझाएगा कि हमें किस चीज की जरूवत है अभी हमें मंदीर मस्जीत ये चीजों की जरूवत नहीं है अभी हमें स्कूल की जरूवत है बच्चे पढ़ेंगे तो उन्हें समझ में आएगा कौन से घर के अंदर ऐसा है कि आप देखिए मुझे बहुत सारे हिंदू मिलते है उन्होंने गीता नहीं पढ़ी बहुत सारे मुसल्मान मिलते हैं जिन्होंने खुरान नहीं पढ़ा तो एक्चुली में लोगों को धर्म क्या है वो पता ही नहीं है जब तुम पढ़ोगे तो पता चलेगा कि कोई गीता यह नहीं कहती है, तो मुसल्मानों को मारतो, कोई कुरान में यह नहीं लिखा, कुरान के अंदर यह लिखा ही नहीं है, कि आप हिंदूओं को मारतो या मंदिर तोड़ दो, यह इंसानों की बनाईवी चीज है, इसको धर्म पे ठोपके लोग राजनीती खेल रह है, आप लोग के लिए, सोसल वर करते हैं, लोग आपको जानते हैं, बहुत अच्छी पैच्चान है, सिदे सिदे बीजेबी, अगर बीजेबीक साम लड़ रहे हैं, और बीजेबीक साम जब में भी कोई लड़ता है, तो यह तो जेल जाता है, यह पर पर कोई तो कोई केस क्या इसे आप जड़े होए हैं, या फिर आप इसके लिए तैयार खड़े हैं, सी कही ना कही बीजेबीर मेरा ड़र निकाल दिया है, मैं थैंक्यू बोलना चाहूँ आ उनसे, कि देखिये मैं, मेरे पर 9-10 छूटे मुकदमे है, जिसके कोई हाथ पहर ही नहीं है, उसके बा अपने राइट्स के लिए आवाज उठाना, ये गलत है, ये संविधान में मेरा हक है, कि मुझे जो सही नहीं लगता है, वो बोल सकता हूँ, क्या आप मेरे बोलने से आपको इतना फर्क पड़ रहा है, कि आप मुझे जेल में डाल दे रहे हो, मैं बोलता रहूँगा, मैं तेरी भेनों का बलादकार हो रहा था, देश में लोग हिंदु मुसल्मान कर रहे थे, देश में पढ़े लिखे, MBA किये वे बच्चे, जोमेटोज में जाके वेटर बनके खाना दे रहे है, उनके माबाब उनको बच्पन से अपनी जिंदगी सेक्रिफाइस कर दी, अपना फून पसीने का फुरा कमाई निकाला, उसको पढ़ाया, और वो पढ़के उस लाइक है कि वो कई बड़ी जगा नौकरी कर सके, उसको नौकरी नहीं है, वो जोमेटोज में अपने माबाप के सामने खाना लेके देने जा रहा है, उस माबाप के दिल पे क्या बीक्ती है ना मैं जानता हूँ, मैं भी एक बाप हूँ, अपनी जिंदगी की सारी कमाई लगा के उसने अपने बच्चे को पढ़ाया और उसके बाद अगर वो जोमेटोज में जाके खाना दे रहा है ना, वो ही जोमेटोज वाला इन से काम करा कि इनका इंसेंटिव भी नहीं दे रहा थ मुझे जीतने आया हूं ना मैं किसी को हराने आया हूं ना मैं किसी को जीताने आया हूं देंगे और मुझे कई चीजों में परेशा नहीं आईगी कि कल जाओं वहां पर आज यह बरसों वह है उसके बावजूद मैं साड़े तीन जार वोट लिया था एमले एलेक्शन में अब मैं महनत करूंगा तुकि इन्होंने मेरे 26 महीने तो ऐसे ही खराब कर दिये 26 महीना मेरे को यूनिवर्सिटी में भेज दिये दुनिया की सबसे खतनला जेल जहां पर छेसों की कैपेसिटी में चार हजार साले चार हजार लोगों को रखा जाता है खाना मतलब जानवर नहीं खाया है सोना एक के उपर एक आजमी सोता है तो यह सब चीजे मैं देख के आया हूँ तो अब मुझे डर नहीं लगता अब मुझे डर नहीं लगता किसी चीज से पहले भी नहीं लगता लेकिन अब तो बिलकुल नहीं लगता सिवाए मेरे अल्ला के मुझे उसको जवाब देना है और उन्होंने मुझे अंदर से ऐसा फीलिंग दिलवाया है कि अभी थोटी-मोटी जिंदेगी बची है, कुछ अच्छा कर ले, जैसा तू करता था, वैसा कर, सेहत है, तंदुरुस्ती है, करूँगा, इसलिए डंबल लियाओ, कि डंबल निशानी, कि एक तो डंबल उठाने के लिए, पहले तो दिमाग और ताक अच्छा देगा, तो ब्रश्टाचारी, जो चोर है, जो लोगों को लूटते है, जो गरीबों का खुन चूशते है, जो गरीबों के नाम पे अपनी रोटी सेखते है, उन लोगों के लिए ये मैं बना क्या है, ताकि सो लोग आ जाए, तो मैं उनसे लड़ सकूं, और इनक में राष्टे पर हूं, मुझे डराया जाएगा, धंकाया जाएगा, मुझे रोका जाएगा, मेらी फैमिली को परेशान किया जाएगा, मुझे बदणाम किया जाएगा, अब और क्या बदणाम करोगे मुझे? वो तो झिल्नो मनतुसा वो तो इस्जत और जिल्लत अल्ला के हाथ में है बोले जाको राके साहिया मार सके ना कोई ये लोग कुछ भी कर ले किये मेरा कुछ ने बिगाड सकेंगे मेरी जो शुरुआत हुई कुरला में जब मैं गया तो मुझे माओं ने ऐसा वेलकम किया कि हिंदू मुसल्मान का गेम ही खतम कर दी है कि एक मेरी माँ यहां से आई डाल गोस लेके एक मेरी माँ गुजराती वह भी और दोनों ने मेरे को दुआये दी के जास हम तुम्हारे साथ है बिटा हम तुम्हें देखते आ रहे हैं यूट्यूब पर इस पर तुमने करोना में इतना काम किया तुमने कैंसर के पीडिट लोगों के लिए काम किया तुमने हाट पेशेंट लोगों के लिए काम किया तुमने हॉस्पिटल की लड़ाई लड़ी तुम जेल गए सब पता हैं जनता हो इसलिए ये लोग पोखला गए है अब ये लोग अंदर अंदर नीचे से मेरा नाम खराब करने भाई अभी फिलाल मेरी स्थी केजरी वाल से अच्छी है उनको तो खेर अच्छे निता है वो और देखिए यह वैसा ही है जेल भरो अंदोलंग अगर आप उनके साथ नहीं हो आप उनके खिलाफ हो तो हम 26 मेना काट के आए केजरी वाल जी हम मजे ले चुके यह चीज के सब्सक्राइब बड़ा च्छेतर है वक्त कम है तो मेरे साथ जो है वो एक्सपिरियंस लोग चुले होएं मेरे जो भाई लोग है जो कुरला में में मेरा एक बच्चा है जो मेरा छोटा भाई है वो रोद 2000 बच्चों को खाना खिलाता है और वो मेरे अल्ला के बंदेंग और मेरे साथ ऐसे कई लोग है जो already social worker है जो ground level पे काम करते है और जिनको ये पता है कि एजास भाई गली गली जाके लोगों को समझा लेंगे कि मैं करना क्या चाहता हूँ देखिए महाराज का मुद्धा छोटी जो ये जगा है ना वहाँ पर क्या है पढ़ाई बिजली पानी आप टॉयलेट देख लोगे ना इन लोग के गरीब लोगों के तो आप बोलोगे ये क्या ये मुझे तब समझ में आया जब मैं जेल गया जब मैं जेल में तीन टॉयलेट में तीन सो लोग जाते थे तब मुझे समझ में आया कि ये गंदगी ये बास इसके लिए कुछ करना चाहिए कौन जा रहा है कौन नेता नहीं जा रहा है अब मेरे में इतना गुदा है कि मैं वो टॉयलेट के अंदर टॉयलेट करके उनका दर्स समझ सकता हूँ कि जब पचाथ लोग खड़े लाइन में और तीन टॉयलेट है तो कैसा फिल होता है मेरी लडाई थोड़ी लंबी है मुझे देखो वो बिल्डिंगों में रहने वालों को कोई प्रॉबलम नहीं है भाई यह आसू यह जजबात तुम बेचते हो गरीबों के हालात तुम बेचते हो पिस्ता गरीब आत्मी है चाहिए वो हिंदू और मुसल्मान और पिस्ता उसको ही है यह जो बिल्डिंग में रहते हैं यह सब लोग तो मज़े ले रहे उनको कौन सी लाइट की प्रॉबलम है भाई लाइट की तो जनरेटर आ जाएगा पहले तो मैं अईलाओ की सुरक्षा एजुकेशन और यह जो करीबों के जो यह पानी के मसले है यह घरों के मसले है जो बिल्डर्स इनको बेवकूप बना देते है इनकी साइंज लेके एसारे में इनके घर चीन लेते है इनको अंधेरी से कुरला से पहुचा देते है कुरला से सीधा पहुच जाते है यह मुम्रा यह साकीनागा से सीधा पहुच जाते है कहीं और मेरे को यह लड़ाई लड़नी है जिसमें बहुत सारे माफियाज और बिल्डर्स मिलके यह काम करते है गरीबों के घर चीन लेते है और उन गरीबों को पता निक कहा पहुचा देते हैं उस लडाई में कोई भी नेता नहीं उतरता कभी आप मुझे एक नेता बता जीजिए वह लडाई में वह नेता हो क्योंकि बिल्डर और माफिया ये दोनों मिलके लैंड गरीबों का ले ले लगते हैं जो सालों से वह र मेरे अंदर क्या कमिया हैं व्यवरांगे लिए कर रहा है। पार्टी मुझे लेना नी चाहती पवन जी देखिए पार्टी गोड़ों को रखना नी चाहरी घदों को भगाना चाहरी और या तो फिर खचरों को भगा रही है गोड़े उनको चाहिए नहीं कुईके गोड़ा भागेगा और जोकी ठीक नहीं है गोड़ा भागा तो जोकी गिर जाएगा तो इसलिए अंधा राजा और काना सिफाई ऐसा हो गया है देश को यो लोग क्या कर रहे है देश के चार पायों को पहले हिला रहे है अरे भाई इंडिया पाकिस्तान की डिवेड हमें क्या करना रहे भाई पाकिस्तान में क्या हो रहा हमको इंडूस्तान में क्या रहा उससे लेना देना हमको हमारे बच्चों को नौकरिये नहीं हमा बाकी सब है कसाई खाने, अमबानी में आदमी जा नहीं पाएगा गरीब आदमी, वहाँ पे तो ये बड़े-बड़े लोग जाते है, और फिर बिल बनता है उनका वो फाइस्टाल होटल है, उदर कोई भी आता है पिछे के रस्ते से, ये वो बड़ी-बड़ी गाडिया उप बड़े-बड़े रूम है, गरीब आदमी कहा जाएगा भाई, वो केम्स में जाता है, इधर जाता है, वहाँ जाता है तो उसको बूलते हैं, अरे, आप बैठिये लाइन में, ये फॉर्म बड़ी है, अरे, गाली देने को मन करता है, आम पूर पड़ा लिखा होता ये जाता है, अब वो आदमी भीजी है, भाई आके जा, तो गरीब का तो जो बच्चा है ये वो तो मर जाएगा, तो क्या हो रहा है, मरा गरीब है, मुझे गरीबों की लड़ाई लड़नी है, मुझे ये, क्या बुलते हैं उसको, अपर क्लास, I don't care about them, उनलोग का सब चल रहा है, उनलोग अपना टेक्स भर रहे, खा रहे, पी रहे, चोरी कर रहे, सब कर रहे, I am concerned about these people, जो अपने हक्त के लिए रो रहे हैं, मर रहे हैं, और अब इतना रो चुके है, कि वो अपनी गुहार को भी नहीं उठा रहे, इतना दप चुके हो लोग, इतना दपा दिया, मैं उनलोग की आवाज बनना चाहता हो, चाहे हो धलित हो, मराठी हो, मुसल्मान हो, ठलाना हो, धिंका हो, कोई भी हो, वो इंदुस्तानी होना मनता है, गास्प्रीस पॉलिटिक्स काफि चल रहे हैं, और काफि ज़रा है, और हर बंदा उसमें अंधा है, यह धरम का धंदा है, और हर बंदा उसमें अंधा है, धरम का धंदा चल रहा है, मैं उसमें नहीं मानता हूँ, मेरे साथ सागर नाइडू चलते हैं, मैं सो जाता हूँ ना, तो नाइडू जाता है, सागर जाता है, मैं मेरी मा उसका नाम है जोरा बानू, मेरी मा ने मुझे बड़ा तो किया, ले सेना में सबसे ज़्यादा मुस्लिम थे जब वो सो जाते थे तो मुस्लिम जाते थे आज हमारे यूद को लोग क्या दिखा रहे हैं उनको ये दिखाओ ना कि मराठी और मुसल्मान भाई है एकी पार्टी बना लो फिर तुमको बीजेपी से लड़ना है तो तुम क्यों जा रहे हो कि मैं सीव सेना तो मेरे को सीट मिल जाए मैं कॉंग्रेस मैं ये मैं वो अरे तो तुम सब लोग इन से लड़ाई लग रहे हैं तो तुम सब एक हो जाओ अगर मराठी और मुसल्मान महरास्ता में एक हो जाए तो कोई और जीच सकता है तो ये राजमीती है और ये धरम पे हो रही है तु मला वोट दवजे तु इसको दे तु मेरे को दे भाई मैं मुसल्मान हो तो मेरे को दे मैं ये बोल रहा हूँ मुझे वोट दो अगर तुमें लगता है कि मैं तुमारे लिए काम कर सकता हूँ लड़ सकता हूं तो मुझे वोट दो और ऐसा निये भाई अभी मेरे भी कुछ मॉलाना लोग अभी फैला रहे होंगे वहां पर जास खान को वोट नहीं देना वोट कॉंग्रेस को देना तुकि हमें ऐसा लगता है जास खान वोट काटेगा अरे जास खान 27 महीना के एल काटा मॉलाना तुम थे गया उदर एक दिन में ताज्यूद पढ़ते और फिर सौरी बोलते क्या हो गया हमने सब लड़ा है तो मेरे भाईयो इस बार तुमारे दिल की सुनना मॉलाना बोले पंडित बोले किसी की मत सुनना अपने दिल की सुनना और देखना के कौन तुमारे लिए भाग के चेंज ला सकता है तक राश्टेबात पे वोट मत देना मजभ पे वोट मत देना मेरे भॉई धरम के लिए मत जी। धरम के लिए भुट में देश के लिए वोट देना है थो अप लोग चाह Gaming निता होंगेơn कोई भी diabetes ये षो Cancer कि आपको पसंद नहीं है इसलिए आप चुनाव डटरे क्या कुछ मनिनियन नरेंदर मोधी मानिनियन नरेंगर तामो तरदास मोधी वह बोरे थे मंगल सुत्र पर कोई बात बोल रहे थे हमारे पधान मंत्री जी और मंगल सुत्र क्या आपको लगता नहीं है जितनी किसानों ने भासी लगा ली आत्मातिया कर ली क्या उनलों का मंगल सुत्र नहीं है उनकी बहु बेटियों का क्या जितने जवान देश के लिए बॉर्डर पर सहीद होते हैं उनकी बीवियों का उनकी बच्चियों का मंगल सुत्र नहीं है देखे किसान और जवान देश के रीट के अड़ी है क्या आपको लगता है मोधी जी ये दोनों अड़ीयों को समाल रहे मोधी जी किसको समाल रहे जो भी बड़े चोर है इस देश के वो बीजेपी में तुम्हें मिल जाएंगे जो बड़े बड़े रेपिस्ट है इस देश के वो तुबे बीजेपी में मिल जाएंगे अब तो यह हो गया है कि ऐसा है कि किसी ने अगर तस बारा हजार पंदरा हजार एक लाग करोड का खपला किया है तो मत को उसे तिकिट मिल जाएंगे बीजेपी में और अब बरसा गायकवार जी भी मुझे एक चीज उनकी बुरी लगी कि उनकी रेली में उन्होंने वो सेक्यूलर है कॉंग्रेस पार्टी तो सेक्यूलर है चो लोग कहती है मुसल्मानों के हमदर्द है समझ में आता है वो भी आपका वोट बैंग की है मुसल्मान नहीं तो आप मुसल्मान को सीड़ देते थे किसी MP मुसल्मान को खड़ा करते लेकिन वह आप वोट बैंग ही है वह आपका खेल है तो आप अपनी रेली में को कोई हक नहीं है कि अगर मैं तुम्हें 26 मिना जगा पर बिठा दू उसके बाद बोलू बहार आजा तो तू ठकेगा रुकेगा नहीं रुकता आदमी भाई मैं अंदर इतना प्लान बना के आया हो ना छे दिन आदमी एक जगा पर बाढ़ जाये तो उसको जैसा निकालेगे न तो इसा भागेगा मालू है जानवर को गुफा में बन कर देते निकालते तो कईसा भगता हो अभी शेर को इन लोग ने गुफा में बन कर दिया था अभी इन लोग खोले शेर को शेर अभी खाली दहा लेगा मैं कहा सोने वाला हूँ भाई मेरको तो ऐसे भी इन सुमनी है मालूम है ये विमारी शारुक कान और हमिता बच्चन को है और हमारे प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी जी को भी है और वो इस मेरको भी है तो अब तो समझ जा ने अपनी कमपेणिंग में किसको पुलाना मैं केंपेणिंग में करता हूं करती हैं अगराइक का अपना बिलीव नी करता हूं कि आपिये सारे स्टार दोस्ते सारे इंफुलिन्सर बच्चे मेरे दोस्ते अर तो मैं को बुला-बुला कि अगर वोट मांओ के मेरे को मेर McM beauty तो मेरा घड़े रेने का मतलश हुआ मैं अपने लेवल पे मैनत करके वोट लूँगा बल पे बल अपना बल इसलिए डंबल लिया हूं मैं बल पे बल अपना बल इसलिए लिया मैंने डंबल समझे के नहीं समझे कि आई विल फाइट आई विल टेक माई पीपल आई विल गो टू एवरीबडी एन आस मुझे वोट दो अगर आपको ठीक लगता है मेरा यह प्लान है मैं यह कर सकता हूं और मेरे साथ सब यंग लड़के हैं स्पोर्ट जूते ले लिए हम लोगोंने सबने रुपने का कोई शॉट नहीं है और हम लोग साइकिल ले लेके सब जगा जाएंगे जनता को तकलीफ नहीं होनी चीए नहीं तो श्रिप्चना और बीजेपी का रेली था तो इन लोग आपस पर लड़ रहे पूरे पब्लिक वहां पे एक एंबुलेंस थी वह एंबुलेंस को निकल नहीं प फ़प्ते जारे फुलीज परिशान इंके वजे से क्या हमारे पुलीज सोब्यूं इसलिए है डिक वरत लोग है ते लिए नहीं को रोखते रहें लाटी लेके धग्चना के लिए लड़ोओ वरे तमिज से तो वोट कितने हैंगे तिरको अभी से कैसे बता हूं क्या कोई नेता हूं क्या सब्सक्राइब करें तो उसके बाले में जलता हूं क्या कर रहे हो अभी क्या कर रहे हो अभी क्या है देखो भाई यह सूबे पर ठेके दा रहे हैं इन लोग जब आते हैं तो अब मैंने ना दुनिया देख ली यह लंडन अमेरिका यह वो वैसा वैसा सच बोलूँ आ तुम लोगों को हर मॉडल खुबसूरत लड़की घुमाया उस टाइम पर हिरो के वाला फील था वो सब किया पाती किया नाचा गाया सब कुछ किया दुनिया देखी हर किसम की गा किया पहिं ली एक लालत सी मर गई है मेरी यह मैंने सब देख लिया हर मौसलम हर कलर हर सब कुछ देखा मैं और उसके बाद मैंने एक अंधेरा देखा और जो अंधेरे में मैं बैटा ना तो मिड़को उपर वाले ने बोला किया रहे समझ में आ रहा है कि तिर गो अब मैं इसा बैटा हूँ इधर घटमल चल रहे ले इधर सब चिला रहे पब्लीक लोग आपस में एक दुसरे को गाली दे रहे मुझे लग रहा यार कहा भी आगया हूं मैं यार पब्लीक के लिए कुछ कर जैसा तु करता था पहले अभी छोड़के तु वापस क्या कर रहा है फिर मैंने जेल में लोगों के लिए चार सीट पढ़ना शुरू किया कि मैं जेल में लोगों की मदद कैसे कर सकता हूं जिनको चार सीट पढ़ना नहीं आ रहा था मैं उनकी अरजी लिखना दो उनकी लिए में अरजी लिखता था जित्ते भी भुजुर्ग लोग जो अंदर फशे हुए हैं जिदको लोग भूल गे घरवाले भूल गे जज भी भूल गया उनको मतलब एक साल की सजा में चार साल से अंदर है अदमी उसको को इनसाफ नहीं है ना उस तो पहले में डायलोग के साब से देखता था तारीक पर इंसाफ नहीं मिलता यह वानर मिलती है तो बस तारीक पिर मुझे समझ में आया कि 26 महीने मुझे भी तारीके मिलती गई सर जिन्दगी के 26 महीने बहुत कीमती होते है तो यह समझ में आया कि देश के लिए कुछ करते है बहुत बहुत शुक्री आप लोगों का यह सवाल अच्छा है तुमारा अगर बात ऐसी आई कि किसी पार्टी पर जुड़ना है तब का तब देखेंगे पहले जीत तो जाए जीतने के बाद पता चलेगा क्या करेंगे जब इंडिमेंडन आदमी चल सकता है जब जीत सकता है तो फिर पार्टी में काई को जाने का कैसी बात कर रहे हैं जानू खुद के बल पे जीत के आ रहे हैं वागी लोग बोने हमारे पास आ जा रहे हैं चल रहे हैं अकेला भी तो आदमी सूट पेंके जा सकता है कि I am here sir I am I am also member of Parla Medi तो मेरे भाईयों की हिताब में है कि बाई ना diabetes है ना sugar है ना कोई बिबारी है अलहम्दलिल्ला और ना कोई कि ऐसी कमजोरी है ना कोई डर है कि बीवी बच्चे सब अल्ला भरो से छोड़ दिया हूं मैं जो होगा देखा जाएगा लडाई लड़नी है चांड जाएगी देखी जाएगी जो जाएगा देखी जाएगी लेकिन लड़ाई लड़नी है जाएगी डर्वी की अच्छोड़ दिया तो मैं छोड़ दूंगा जाएगा लेकिन देखी सेवा भी तो करें लोग क्या करें एक ही चीज कर रहे काली देख में क्या और भूल गारे अच्छना तो आपको ना सुभा में उठाके जाएगा लोगों की सोच जय सी हो घए आरे अमलोग टेक्स भरते हैं ना सुफच भारक विकास विकास काली दोस्त लोग मिल रहे में और भागी विकास ओरा नियगी किसी खाली दोस्त लोग मिल लेगी यह विकास बहल है यह विकास, जिन्दे है, यह विकास नहीं है, वोह ही निरा है, जैसे पवन चली दी रहे, पाइयाज जिसी जो आपका, कैसे जैन में आए कि अपना तुछ तो आपको एक बार होगा पर नहीं करते हैं, छोड़ो, तुझ आपको उपर आपको, तुम से जाद पौधे मुझे तुम से ज़्यादा मुझे कौन जानता है। झाल